हेलो दोस्तों, मैं हूँ दिनेश के वोरा, चलफा हिंदी पे आपका स्वागत है। जीएसटी के आंकड़े आ गए। 19 सालों में, 19 महीनों में सबसे कम जीएसटी का कलेक्शन हुआ है इक्यानवे हजार नौ सौ करोड़, ऑलमोस्ट 8 से 9 हजार करोड़ का कलेक्शन पिछले माह की अपेक्षा कम हो गया। ये इस बात का प्रमाण है कि इंडस्ट्री डाउन है, सर्विसेज डाउन है, जिनके ऊपर ये टैक्स लगता है। हालात इस कदर खराब है कि अगर 8-10 हजार करोड़ का कलेक्शन डाउन होता है, आप सोच सकते हैं कि कितना मैन्युफैक्चरिंग कम हुआ और कितना सर्विसेज कम हुआ। क्या कहें साहब, सरकार है कि मानती नहीं। सरकार को कहते हैं मान जाइए, मान जाइए, मान जाइए कि देश में क्राइसिस है, मान जाइए देश में डिप्रेशन है इस टाइम, मान जाइए कि ये डीप क्राइसिस है, आप मानते नहीं हो। अब ये फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, अब क्या करेंगे इनको साहब, कैसे झुठलाओगे? जीडीपी के आंकड़े झूठे हो सकते हैं, ये आंकड़े झूठे हो सकते हैं, वो आंकड़े झूठे हो सकते हैं, मैनिपुलेट किए जा सकते हैं। टैक्स के आंकड़े कहां से करोगे? टैक्स पे तो हमारा देश चलता है। इनकम टैक्स डाउन है, कॉर्पोरेट टैक्स डाउन है, जीएसटी डाउन है, सब तो डाउन है। प्रधानमंत्री ने अभी खबर आ रही है, इस टाइम टीवी न्यूज चल रही है इस टाइम इकोनॉमिक चैनल्स पे, कि अपने सेक्रेटरीज को कहा है कि कोई ऐसी आउट ऑफ बॉक्स स्ट्रेटजी बनाइए जिससे कि हम अपना देश चला सकें, पैसा और आए। और सुना है कि नीति आयोग ने एक प्रपोजल दिया है कि एक लाख पांच हजार करोड़ का डिसइन्वेस्टमेंट छोड़ के एक लाख करोड़ और उगाहे जा सकते हैं। आरबीआई से एक लाख छहत्तर हजार करोड़ लिए, कम पड़ गए। एक इंटरिम डिविडेंड जनवरी में लेने जा रहे हैं तीस हजार करोड़ का, वो भी कम पड़ गया। एक लाख पांच हजार करोड़ का डिसइन्वेस्टमेंट, वो भी कम पड़ गया। अब सोच रहे हैं कि एक लाख करोड़ और कहां से जुटाए जाएं। अब वर्ड यूज किया जा रहा है कि एसेट मोनेटाइजेशन। ये ज्यादा करके आप सोचिए कि एक टर्म यूज होती थी पहले पाकिस्तान के अंदर, वहां पे रेलवेज को, पोस्ट ऑफिस को, एयरपोर्ट्स को मोनेटाइज किया गया, यानी कि गिरवी रखा गया। ये एसेट मोनेटाइजेशन बड़ा खूबसूरत अंग्रेजी शब्द है, आपको इसका मतलब समझ नहीं आएगा कई बार। हिंदी में कहते हैं गिरवी रखना। जब देश की यह हालत हो जाए कि यहां पे अब ऑयल कंपनीज को बेचा जाए आउटराइटली, अपने हाईवेज को, नेशनल हाईवेज को, सड़कों को मोनेटाइज किया जाए, यानी कि गिरवी रखा जाए, एयरपोर्ट्स को गिरवी रखा जाए, कंपनियों को गिरवी रखा जाए, और फिर ये कहा जाए कि साहब पैंसठ सालों में कुछ नहीं हुआ। अगर पैंसठ सालों में कुछ नहीं हुआ तो ये कौन से एसेट्स हैं जिनको आप गिरवी रख रहे हैं, जरा बताइए तो सही। मोदी जी का एक रिकॉर्ड है साहब, मोदी जी के छह साल में एक भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग नहीं लगा है, नहीं लगा है। जबकि अटल जी के टाइम में तो पंद्रह लगे थे, मैं आपको बताऊं। यानी कि पैसे होंगे तो लगाएंगे। ये क्या कर रहे हैं, ये पहले साल से बेच रहे हैं और फिर कहते हैं इस देश में था क्या, कांग्रेस ने क्या किया, अपोजिशन ने क्या किया, देश के साथ क्या किया।
आप क्या बेच रहे हैं साहब? सड़कें किसने बनाई थी? हाईवेज किसने बनाए थे? एयरपोर्ट्स किसने बनाए थे? और वैसे बताइए, पिछले छह साल में आपने कौन सा एयरपोर्ट बनाया? भाजपा सरकार, आपने कौन सा नया एक पोर्ट बनाया? जरा नाम तो बता दीजिए। आपने कोई ऐसा एक संस्थान बनाया हो, आप नाम गिनाइए जो पिछले छह साल में आपने बनाया हो। कोई नहीं है, एक भी नाम नहीं गिना सकते आप। जो संस्थान बने हुए थे उन्हें आप बेच रहे हैं। भारत पेट्रोलियम जैसे कामधेनु गाय को बेचने की तैयारी है। क्या कहेंगे अब साहब? देश को गिरवी रख के देश चलाने की बातें हो रही हैं, इससे जरा क्या कह सकते हैं? इससे पता लगता है कि देश के रेवेन्यू के जो हालात हैं बहुत खराब हैं। हमारी जो आर्थिक स्थिति है इस टाइम ऑलमोस्ट जर्जर होकर खड्डे में चली गई है। सरकार है कि मानती नहीं। शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए।